Hello students, this is Tanusri. तो आज हम शुरू करेंगे ex-8.2 से क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5। तो चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देखो, write each of the following as decimals. तो देखो नीचे जो दिया हुआ है इसको डेसिमल में लिखना है, मतलब पॉइंट में लिखना है। अच्छा, और यहाँ पे देखो क्या है, 20 plus 9 plus 4 upon 10 plus 1 upon 100, मतलब ऐड करना है। और यहाँ पे देखो ये है होल नंबर और ये है फ्रैक्शनल नंबर। तो हम क्या करेंगे, होल नंबर को हम इजीली ऐड कर सकते हैं और ये जो फ्रैक्शनल नंबर है ना, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, डेसिमल नंबर में लिख सकते हैं, पॉइंट में लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे नीचे 10 है, यहाँ पे 100 है। तो हम वही करेंगे। तो फर्स्ट हम इसको ऐड कर सकते हैं 20 प्लस 9, ये होल नंबर है, तो 20 प्लस 9 करने से क्या हो जाएगा, 29 ये हो जाएगा। अभी प्लस जो है ये है ना फ्रैक्शनल जो नंबर है, इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं। नीचे 10 है, यहाँ पे नीचे 100 है। अच्छा, तो देखो 4 अपॉन 10 है, तो हम इसको पॉइंट में लिखेंगे। तो फर्स्ट 4 लिख देते हैं जो है। अभी नीचे कितना ज़ीरो है, एक ज़ीरो है, मतलब राइट साइड से 1 डिजिट छोड़ के हो जाएगा पॉइंट, तो 0 हम लिख देंगे, 0.4 हो जाएगा। अच्छा, अभी हम देखेंगे 1 अपॉन 100, तो नीचे 100 है, इसको पॉइंट में हम लिख सकते हैं। तो देखो 1 हम फर्स्ट लिख देंगे, अभी नीचे कितना ज़ीरो है, 2 ज़ीरो है, मतलब राइट साइड से 2 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक डिजिट है और एक डिजिट होगा तो कुछ नहीं है, मीन्स ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो हम दे देंगे। तो राइट साइड से 2 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 0.01। इसको ऐसे हम लिखेंगे। अच्छा, अभी देखो ये है होल नंबर और ये है डेसिमल नंबर। अभी हमें क्या करना है, ऐड करना है। अच्छा, तो होल नंबर को हम पॉइंट में कैसे लिख सकते हैं, 29.0 ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि पॉइंट और ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं होता। तो 29 को हम ऐसे लिख सकते हैं 29.0 करके। अभी देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट आएगा, 0.4 है तो 0.4। अच्छा, पॉइंट के नीचे पॉइंट आएगा 0.01, 0.01। अभी देखो पॉइंट के राइट साइड में 2 डिजिट है, तो यहाँ पे भी हम 2 डिजिट कर लेंगे तो इजी हो जाएगा ऐड करने में। तो कुछ नहीं है मीन्स हम 0 दे देंगे, कुछ नहीं है 0 दे देंगे। अभी हम ऐड करेंगे। अच्छा, तो अभी हम ऐड करेंगे 0 plus 0 plus 1 1, 0 plus 4 plus 0 4, point nine plus 0 plus 0 9, 2 हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आंसर 29.41। तो ऐसे हमें निकालना है।
अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट बी पार्ट देखो। अच्छा, यहाँ पे है 137 प्लस फाइव अपॉन हंड्रेड, तो इसको हमें क्या करना है, डेसिमल में लिखना है, पॉइंट में लिखना है। तो देखो यह है होल नंबर और ये है फ्रैक्शनल नंबर, तो नीचे है 100, तो इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं। तो हम फर्स्ट लिखेंगे 137 जो है वही हम लिखेंगे, प्लस अभी ये जो है फाइव अपॉन हंड्रेड इसको पॉइंट में लिखेंगे। अच्छा, तो फर्स्ट हम 5 लिख देते हैं और नीचे कितना ज़ीरो है, दो ज़ीरो है, तो क्या हो जाएगा, राइट साइड से 2 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो एक डिजिट है और एक डिजिट कुछ नहीं है, मीन्स ज़ीरो हो जाएगा, तो राइट साइड से 2 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो 0.05 ऐसे हम लिखेंगे। अच्छा, अभी देखो, अभी ऐड करना है, है ना, तो ये है होल नंबर और ये है डेसिमल नंबर। तो देखो 137 है होल नंबर, तो होल नंबर को पॉइंट में लिखेंगे ऐसे 137.0 ऐसे लिख देंगे पॉइंट में। अभी देखो 0.05 है, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट होगा, तो 0.05 ऐसे हम लिखेंगे। अच्छा, अभी देखो पॉइंट के राइट साइड में दो डिजिट है, तो पॉइंट के राइट साइड में हम दो डिजिट कर लेंगे, तो कुछ नहीं है, मीन्स ज़ीरो हम दे देंगे, तो ऐड करने में इजी हो जाएगा। अच्छा, अभी ऐड करो, zero plus five five, zero plus zero zero, point हो जाएगा, seven plus zero seven, three हो जाएगा और वन हो जाएगा। अच्छा, तो आंसर हो जाएगा 137.05। तो ऐसे हमें करना है। तो ये जो ऐड है ना, ये ऐसे अरेंज करना, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो अच्छी तरह से अरेंज करके ठीक तरह से ऐड करना है। अच्छा, तो ये है बी पार्ट। अभी हम नेक्स्ट सी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट सी पार्ट देखो। अच्छा, यहाँ पे देखो seven upon ten plus six upon hundred plus four upon thousand है, तो सब फ्रैक्शनल नंबर में है और यहाँ पे नीचे टेन हंड्रेड थाउजेंड है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, पॉइंट में लिख सकते हैं। अच्छा, तो फर्स्ट हम पॉइंट में लिखेंगे, फिर हम ऐड करेंगे। अच्छा, तो सेवन अपॉन टेन है, तो फर्स्ट सेवन लिख देते हैं, नीचे कितना ज़ीरो है, एक ज़ीरो है, मतलब राइट साइड से वन डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा। अच्छा, अभी प्लस सिक्स अपॉन हंड्रेड, तो सिक्स हम लिख लेते हैं, अभी नीचे दो ज़ीरो है, राइट साइड से दो डिजिट छोड़ के पॉइंट होगा, तो एक डिजिट है और एक डिजिट कुछ नहीं है, तो ज़ीरो दे देंगे, राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स हो जाएगा। अच्छा, अभी देखो प्लस फोर अपॉन थाउजेंड है, तो फोर हम लिख देते हैं यहाँ पे। अभी देखो नीचे कितना ज़ीरो है, one two three, three zero है, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो राइट साइड से वन डिजिट और एक डिजिट करना है और एक डिजिट करना है, तो कुछ नहीं है, ज़ीरो हम कर देंगे। तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। देखो राइट साइड से one two three, three digit छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर हो जाएगा। तो ऐसे हमें पॉइंट में लिखना है। अभी क्या करना है, अभी हमें ऐड करना है, तो डेसिमल का ऐड करना है। तो फर्स्ट हम पॉइंट दे देते हैं, ज़ीरो पॉइंट सेवन है तो ज़ीरो पॉइंट सेवन। अभी पॉइंट के नीचे नीचे होगा, देखो पॉइंट के नीचे हम पॉइंट देते हैं, यहाँ पे है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। अभी देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट देंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फोर। तो ऐसे हमें अरेंज करना है और फिर हमें ऐड करना है। तो देखो यहाँ पे देखो पॉइंट के राइट साइड में थ्री डिजिट है, तो पॉइंट के राइट साइड में हम थ्री डिजिट कर लेते हैं, ज़ीरो सिक्स और एक डिजिट कर लेंगे, कुछ नहीं है ज़ीरो कर देंगे। यहाँ पे देखो पॉइंट के राइट साइड में थ्री डिजिट कर लेंगे, तो एक डिजिट है तो और दो डिजिट दो ज़ीरो कर लेते हैं, कुछ नहीं है मीन ज़ीरो है। अच्छा तो देखो ये हो गया है। अभी हम ऐड करेंगे तो देखो zero plus zero plus four four हो जाएगा, zero plus six plus zero six हो जाएगा, seven plus zero plus zero seven हो जाएगा, पॉइंट और ये तो ज़ीरो ही हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आंसर ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स फोर। तो ऐसे करना है। तो अभी हम नेक्स्ट डी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट डी पार्ट देखो, अच्छा यहाँ पे है twenty three plus two upon ten plus six upon thousand. अच्छा तो ये है होल नंबर, तो इसको हम एज इट इज़ रख देंगे ट्वेंटी थ्री जो है वही लिख देंगे। अभी इसको क्या करेंगे, हम पॉइंट में लिखेंगे, क्योंकि नीचे टेन है नीचे थाउजेंड है, तो इसको पॉइंट में हम लिख सकते हैं। तो टू अपॉन टेन है तो टू लिख देते हैं। अभी नीचे देखो कितना ज़ीरो है, एक ज़ीरो है, राइट साइड से वन डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट टू हो जाएगा। अच्छा प्लस सिक्स अपॉन थाउजेंड है तो सिक्स हम लिख देंगे। अभी नीचे कितना ज़ीरो है, one two three, three zero है, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट होगा, तो एक डिजिट और एक डिजिट और एक डिजिट, तो राइट साइड से one two three, three digit छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। कुछ नहीं है मीन्स ज़ीरो दे देंगे, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स हो जाएगा। अच्छा तो इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं, ऐड यहाँ पे कर लेते हैं। अच्छा अभी देखो, अभी हमें क्या करना है, ऐड करना है। तो ये है होल नंबर, ये है डेसिमल नंबर। तो होल नंबर को हम कैसे लिखेंगे, ट्वेंटी थ्री है तो पॉइंट ज़ीरो दे देंगे। ज़ीरो पॉइंट टू है तो पॉइंट के नीचे पॉइंट होगा ज़ीरो पॉइंट टू, ऐसे लिखेंगे। पॉइंट के नीचे पॉइंट होगा zero point zero zero six, zero zero six ऐसे लिखेंगे। अच्छा सिक्स थोड़ा ठीक कर लेते हैं, सिक्स। अभी ऐड कर दो। तो उससे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, पॉइंट के राइट साइड में थ्री डिजिट कर लेंगे। तो देखो पॉइंट के राइट साइड में थ्री डिजिट है, तो पॉइंट के राइट साइड में थ्री डिजिट करेंगे तो कुछ नहीं है, ज़ीरो ज़ीरो कर देते हैं। पॉइंट के राइट साइड में कुछ नहीं है, ज़ीरो ज़ीरो करके थ्री डिजिट कर लेते हैं। अभी ऐड करने में इजी हो जाएगा। Zero plus zero plus six, six zero हो जाएगा यहाँ पे, zero plus two plus zero two point three plus zero plus zero three और टू हो जाएगा यहाँ पे। तो इसका आंसर हो जाएगा twenty three point two zero six. तो ऐसे हमें करना है। तो ये था डी पार्ट। अभी हम ई पार्ट करेंगे। नेक्स्ट ई पार्ट देखो। अच्छा, यहाँ पे है seven hundred plus twenty plus five plus nine upon hundred. तो ये है होल नंबर और ये है फ्रैक्शनल नंबर। तो हम क्या कर सकते हैं, हम ये जो होल नंबर है ना, तो इसको हम इजीली ऐड कर सकते हैं, और जो फ्रैक्शनल नंबर है उसको तो हम डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, मतलब पॉइंट में लिखेंगे। तो उससे पहले ये जो है ना, तो इसको हम ऐड करके यहाँ पे लिख सकते हैं। तो देखो सेवन हंड्रेड है, ट्वेंटी है और फाइव है, तो इसको ऐड कर दो। ये है होल नंबर, तो इजीली हम ऐड कर सकते हैं। तो हो जाएगा zero plus zero plus five five, zero plus two two और सेवन, तो हो जाएगा सेवन ट्वेंटी फाइव। तो इसको ऐड करने से ये आएगा। अच्छा, अभी प्लस नाइन अपॉन हंड्रेड है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, पॉइंट में लिख सकते हैं, नीचे हंड्रेड है। तो देखो नाइन है तो नाइन फर्स्ट लिख लेते हैं, नीचे कितना ज़ीरो है, दो ज़ीरो है, तो राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो कुछ नहीं है तो ज़ीरो दे देंगे। राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट होगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। अच्छा, ये ऐड थोड़ा ठीक कर लेते हैं ये। अच्छा, तो ये हो जाएगा। अभी क्या करना है, ये है होल नंबर, ये है डेसिमल नंबर, तो इसको हम ऐड करेंगे। अच्छा, तो ऐड करना है, सेवन ट्वेंटी फाइव है, होल नंबर है, तो होल नंबर को हम कैसे लिखते हैं पॉइंट में, सेवन ट्वेंटी फाइव पॉइंट ज़ीरो ऐसे लिखेंगे। अच्छा, और यहाँ पे है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन, देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट हो जाएगा, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन ऐसे लिखना है। अभी पॉइंट के राइट साइड में दो डिजिट है, पॉइंट के राइट साइड में हम दो डिजिट कर लेते हैं, कुछ नहीं है ज़ीरो कर देते हैं। अभी देखो ऐड हो जाएगा, तो ऐड करो zero plus nine nine, zero plus zero zero point five plus zero five two हो जाएगा, यहाँ पे सेवन हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा seven twenty five point zero nine. तो ऐसे हमें करना है।
ठीक है। अच्छा, तो ये था क्वेश्चन नंबर 4। अभी हम क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 देखो, write each of the following decimals in words. तो देखो नीचे जो डेसिमल नंबर दिया हुआ है, पॉइंट में नंबर दिया हुआ है, इसको वर्ड्स में लिखना है। अच्छा, तो इसको हम कैसे बोलते हैं, 0.03 ऐसे हम बोलते हैं ना, तो इसको ही हमें लिखना है यहाँ पे वर्ड्स में। अच्छा, तो देखो यहाँ पे हम लिखेंगे 0.03, तो ऐसे वर्ड्स में लिखना है इसको। तो ये था ए पार्ट। अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे भी डेसिमल नंबर है तो इसको वर्ड्स में लिखना है। तो इसको हम कैसे बोलते हैं, 1.20। 1.20 हम नहीं बोलते हैं, हम बोलते हैं 1.20। पॉइंट के जो राइट साइड में होता है उसको हम ऐसे बोलते हैं 20, ऐसे बोलते हैं। तो इसको ही हम वर्ड्स में लिखेंगे, तो लिखेंगे 1.20, तो ऐसे हम लिख देंगे। तो अभी हम नेक्स्ट सी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे है डेसिमल नंबर, इसको वर्ड्स में लिखना है। तो देखो इसको हम कैसे बोलते हैं, 108 या 108 ऐसे हम बोलते हैं। फिर है पॉइंट, तो पॉइंट हो जाएगा, फिर 56 ऐसे होगा, 56 नहीं होगा, 56 होगा। तो देखो ऐसे हम लिखेंगे 108, 108.56, तो 5 6 ऐसे लिखेंगे। तो ये था सी पार्ट। अभी हम डी देखेंगे, डी पार्ट। नेक्स्ट देखो, अच्छा ये है डेसिमल नंबर, इसको वर्ड्स में लिखना है। तो देखो ये, इसको हम कैसे बोलेंगे, टेन, टेन बोलेंगे, 10.07 ऐसे बोलेंगे। तो यही हम लिखेंगे 10.07, 07 ऐसे लिखेंगे। तो ये था डी पार्ट। अभी हम नेक्स्ट ई पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा तो इसको हमें क्या करना है, वर्ड्स में लिखना है। देखो ये है ज़ीरो, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री टू, तो पॉइंट के बाद हम कैसे बोलेंगे, ऐसे 032 ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो यही लिखेंगे हम ज़ीरो पॉइंट Zero three two, zero three two, ठीक है। अच्छा, तो ये था ई पार्ट। अभी हम नेक्स्ट एफ पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा यहाँ पे डेसिमल नंबर है, इसको वर्ड्स में लिखना है। तो हम कैसे बोलेंगे इसको, फाइव, ये है फाइव, तो फाइव पॉइंट, फिर हम कैसे बोलेंगे ज़ीरो ज़ीरो एट, ऐसे हम बोलेंगे। तो यही हम लिखेंगे। तो देखो five point five point zero zero eight, zero zero eight, ऐसे हम लिखेंगे। तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ये था एक्सरसाइज 8.2 का Part-3, और Part-4 का जो Video की लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा।